चलो ठीक है जी, चलो ठीक है जी, सभी को नमस्कार। और आज हमारी जो ये कार्यशाला है, ये प्रशिक्षण कार्यशाला, जिसमें हमने क्या है कि स्पेशली जो भी OCD depression से ग्रस्त जो भी लोग हैं उनके लिए रखा है, उसका तीसरा दिन है। और अभी दो दिन तक हमने क्या किया कि पहले दिन तो सब कुछ क्या है कि इमेजिनेशन लेवल पे, और सेकंड लेवल पे क्या है कि हल्का सा उसको इमेजिनेशन लेवल पे, और फिर प्रैक्टिकली आप अपने लेवल पे क्या कर सकते हैं, आप अपने अनकॉन्शियस माइंड की पावर को यूज़ करते हुए, इस्तेमाल करते हुए अपनी जो भी व्याधि है जीवन के अंदर, जो भी दिक्कत परेशानी है उसको कैसे आप दूर कर सकते हैं, उसके ऊपर हमने जो है वो बातचीत की। आ, लेकिन आज सब कुछ जो होगा वो प्रैक्टिकली होगा, यहीं पे सभी के सामने होगा। आप देखेंगे कि हाँ भी किस प्रकार से जो OCD के जो विचार है, किसी व्यक्ति के जो विचार है, जिसको हम बॉडी माइंड रिएक्शन की कल बात हम कर रहे थे ना, कि किस प्रकार से सिर्फ सोचने से ही क्या है कि उसका बॉडी माइंड रिएक्शन जो है वो चेंज हो जाता है। जैसे हमने क्या किया था कि सबसे पहले ऑब्जेक्ट, उसके बाद में उस ऑब्जेक्ट को लेके जो खतरनाक विचार जो उसके दिमाग में आते हैं वो, और उसके बाद में क्या है कि बॉडी माइंड रिएक्शन जो है उसका वो चेंज हो जाता है, और उसके बाद में उसको कोई ना कोई सेफ्टी बिहेवियर लेना पड़ता है, और उसके बाद में उसको रिलीफ महसूस होता है, और उसके बाद में ये साइकिलिंग जो सिस्टम है ये चलता रहता है, ये चलता रहता है। लेकिन आज हम इसको ब्रेक करेंगे, ठीक है। मेन हमारा जो मुद्दा है वो यही रहेगा। तो आज जिस साइकोथेरेपी की हम बात कर रहे हैं वो है Cognitive Drill.
खुद की गलतियों से चलना सीख, मोहब्बत से सबकी झोलियां भरना सीख। खुद की गलतियों से चलना सीख, मोहब्बत से सबकी झोलियां भरना सीख। क्या रखा है पत्थरों की इस बेअसर इबादत में, असर चाहता है तो खुद की इबादत करना सीख। कैसे करें खुद की इबादत, कैसे हम लोग खुश रहे, कैसे जीवन में खुशहाली आए, आ नहीं रही खुशियां, जीवन बिल्कुल नरक बन चुका है, मानसिक समस्याओं ने घेर लिया है, हम लोग मानसिक रोगी बन चुके हैं। OCD, Phobia, depression, चिंता, तनाव, अनिद्रा, विचारों से परेशानी, किसी के बारे में नकारात्मक बुरे विचार आना जैसे सेक्सुअल थॉट्स, मरने मारने के विचार और भगवान के प्रति बुरे विचार, मन उदास रहना, आत्महत्या के विचार, बार बार हाथ धोना, चेकिंग करते रहना, बीमारी से डरते रहना आदि रोगों ने जीवन को दुभर बना दिया है। अगर आप चाहते हैं कि मानसिक रोगों का इलाज बिना दवाई के पांच से सात दिन में बहुत ही आनंद के साथ ये रोग चला जाए तो आप आ सकते हैं Psycho Guru टीम के पास, और यह इलाज साइकोथेरेपी के साथ yoga, meditation, play therapy, dance therapy, laughter therapy, mind power और वह अन्य और भी थेरेपी द्वारा होता है। इसके साथ पर्सनल काउंसलिंग Rajender Jodhpuria के साथ पूरी Psycho Guru टीम द्वारा दी जाती है। इम्तिहान समझकर सारे गम सहा करो, इम्तिहान समझकर सारे गम सहा करो, शख्सियत महक उठेगी बस खुश रहा करो। खुशी के लिए आइए, Psycho Guru टीम आपका welcome करती है, स्वागत करती है। अपने आप को मानसिक रूप से स्वस्थ बनाइए। धन्यवाद।
Drill therapy. और ये भी हमारे लिए काफ़ी खुशी की बात है कि इसके जो निर्माता है वो भी एक भारतीय है, Dr. Rakesh jain, जिनके बारे में कल भी हम लोगों ने थोड़ा सा चर्चा की। बहुत ही अच्छे इंसान हैं और व्यक्तिगत तौर पे भी उनसे मिलने का मौका जो है वो मुझे मिला। बहुत ही अच्छे इंसान हैं, मतलब जो OCD से जो ग्रस्त जो लोग हैं उनके लिए एक अवतार के रूप में भी आप उनको जो है वो मान सकते हैं। और अपनी सिर्फ इसी थेरेपी के बल पे उन्होंने क्या है कि हज़ारों की संख्या में जो मानसिक रोगी जिनको क्या है कि अपने जीवन में दिक्कत परेशानी आ रही थी, खास करके OCD और Phobia, उनको क्या है कि इस थेरेपी के बल पे उन्होंने जो ठीक किया है। ठीक है, तो अभी कंसेप्ट क्लियर है, समझ में आ गया अच्छे से भी OCD क्या है, ये तो समझ में आ गया ना कि अनचाहे विचार में विचार जो है वो दिमाग में आते रहना आते रहना, उन विचारों से क्या है कि एक मन के अंदर जो है कोई उस विचारों को लेके क्या खतरनाक विचार आता है कि ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, कुछ भविष्य को लेके जो है वो खतरनाक विचार आता है। फिर क्या है कि उससे हमारा शारीरिक और मानसिक परिवर्तन होता है, एंग्जाइटी का लेवल बढ़ जाता है, इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि उसको हम सहन नहीं कर पाते और हमें कोई ना कोई एक्शन लेना पड़ता है, चाहे वो भगवान से माफ़ी मांगने वाला हो, चाहे वो साफ़ सफाई वाला हो, कोई भी विचार हो। फिर उसके बाद में हमने एक्शन लिया तो उसके बाद में हमें हल्का सा रिलीफ महसूस होता है और हमारे दिमाग एक गलत चीज़ सीख लगता है कि जब भी इस प्रकार के विचार तेरे दिमाग में आए तो तुम क्या है कि इस तरह का एक्शन ले लिया करो। तो ये जो है वो चलता रहता है, चलता रहता है और एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर के रूप में जो है ये कन्वर्ट हो जाता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि Cognitive Drill therapy यानी जो भी हमारे अंदर का जो डर है उसको हम क्या है कि कुरेदने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो उसमें B O B S D ये समझ में आ गया ना क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, शारीरिक और मानसिक बदलाव क्या होते हैं, क्या हम सुरक्षा प्रक्रिया अपनी तरफ से अपनाते हैं, और दूसरा तरफ क्या है कि डेंजर थॉट। यहाँ पे कभी भी देख लीजिएगा जो खतरे का सबसे बड़ा जो पॉइंट है वो यहाँ पे रहता है, और वो कहाँ पे मतलब क्या होता है भविष्य को लेके कि ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, बस यही विचार जो है वो हमारे दिमाग में जो है वो चलता रहता है। ठीक है, तो गा मतलब जो फ्यूचर को लेके जो हमारे मन में जो डर भरा हुआ है उसका आज हम आमना सामना करने वाले
सर ये O D S S O D
O B S D.
वही object.
O D S B होगा ना?
तो उसमें क्या है कि देखिए कभी भी जब खतरनाक विचार आते हैं तो हमारा वो ये बॉडी माइंड रिएक्शन जो है चेंज हो जाता है और हमारे चिंता का जो स्तर है वो बढ़ जाता है। और वो जो चिंता का स्तर जो बढ़ेगा उसको आप लोग क्या है कि एक नंबर देंगे, मतलब हल्की फुल्की चिंता रहती है, हल्की फुल्की घबराहट रहती है, तो एक से तीन के बीच में उसको कोई भी नंबर देना है। उसके अलावा उसका लेवल अगर थोड़ा ज़्यादा लगे, ऐसा लगे कि थोड़ा बेचैनी भी हो रही है, घबराहट भी हो रही है, थोड़ा सा दिल की धड़कनें और ज़्यादा जो है बढ़ रही हैं, तो चार से छः के बीच में कोई भी नंबर आप दे सकते हैं। और अगर बहुत ज़्यादा लगे कि पसीना आना स्टार्ट हो जाना, बहुत ज़्यादा घबराहट हो जाना, और उसको क्या है कि सात से दस के बीच में जो है वो आप कोई नंबर जो है वो इसको जो है वो देंगे। ठीक है, तो देखिए ऐसा तो कुछ है नहीं कि आपके यहाँ पे कोई मीटर लगा हुआ है जिसको आप पहचान के ऐसा बता देंगे कि आ, मेरा जो मीटर है वो अभी यहाँ पे अंदाजे से, ठीक है, अंदाजे से आपने यही बताना है कि आ, अभी जो है वो मुझे इतना फील जो है वो हो रहा है, ठीक है। तो उसमें क्या है कि एंग्जाइटी का लेवल बढ़ा, तो हमें ये जो चीज़ है ना, सेफ्टी जो बिहेवियर हम अपनी तरफ से जो है वो अपनाते हैं, उसको क्या है कि बिना करते हुए, बिना सेफ्टी बिहेवियर के हम अपना जो भी शारीरिक और मानसिक जो बदलाव हुए हैं उसको बिल्कुल रिलैक्स करेंगे और जो थॉट है उसको क्या है कि पावर को कम करेंगे। यही करेंगे मैंने, समझ में आ गया? इन शॉर्ट मैं आपको बोलूँ कि देखिए अभी क्या है कि ऑब्जेक्ट का आमना सामना होने के बाद जो खतरनाक विचार थे उनको शांत करने के लिए या उससे रिलेटेड जो हमें चिंता हुई है उसको रिलैक्स करने के लिए हमें क्या है कि कोई ना कोई व्यवहार करना पड़ता था, चाहे वो हाथ धोना हो, चाहे वो भगवान से माफ़ी मांगना हो। लेकिन बिना सेफ्टी बिहेव करे अगर हम ऑब्जेक्ट का सामना बहुत अच्छे तरीके से कर पाएँ, उसमें हमें कोई दिक्कत परेशानी भी ना हो, तो कोई दिक्कत परेशानी रहेगी हमारे जीवन में?
नहीं वही तो है।
OCD खत्म हो जाएगी। यही तो है ना मेन। तो ऐसा ही हम आज जो है वो करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी क्लियर है, लेकिन इसमें एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि कभी भी जो है वो कैसे करेंगे, उसका सबसे पहले जो है कि हम उसका टेंस चेंज करेंगे। मतलब जो भी भविष्य को लेके जो खतरनाक विचार आते हैं कि ऐसा हो जाएगा, उसका क्या है कि टेंस कर देंगे कि ऐसा हो गया है या ऐसा हो रहा है। मतलब या तो क्या है कि उसको वर्तमान समय में हम कन्वर्ट कर देंगे भी अभी ऐसा हो रहा है या ऐसा हो चुका है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपको ऐसा बोलूं कि शेर आ जाएगा, ये खतरा है या नहीं है जी?
खतरा नहीं है।
शेर आ जाएगा तो खतरा नहीं है,
आ गया तो खतरा है।
लेकिन अभी यहाँ पे भगवान सजा देगा, ये खतरा है या नहीं है?
है।
लेकिन भगवान सजा दे रहा है मतलब खतरा तो है, लेकिन उस खतरे से हम आमना सामना कर रहे हैं। भगवान सजा दे चुका है, अगर ये सिचुएशन है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो चीज़ पास्ट में जो जा चुकी है उससे हमें कोई खतरा कभी रहता नहीं है। मतलब शेर आ चुका है या आके जा चुका है तो उस चीज़ में कोई खतरा रहेगा, है ना?
तो मेरे को कुछ भी फर्क नहीं पड़ा। हाँ
देखो इसको क्या है कि पैटर्न को हम चेंज कर दें, समझ में आ रहा है जी?
समझ गया।
मतलब हाथ गंदे हो जाएंगे, गंदगी फैल जाएगी, इसकी बजाय हम क्या करेंगे कि हाथ गंदे हो चुके हैं, गंदगी फैल चुकी है, या हाथ गंदे हो रहे हैं या हो चुके हैं, भगवान सजा दे रहा है या दे चुका है, ठीक है।
उससे क्या है कि जब आमना सामना करेंगे वो भी क्या है कि डिवाइडेड डोज में, यानी हल्के लेवल पे। अगर डायरेक्ट मान लिया जाए कोई बंदा ऐसा है जिसको क्या है कि कुत्ते से डर लगता है जी, ठीक है, तो ऐसे कहें कि हाँ भी एक काम कर, कुत्ते के जवाड़े में जाके अपना हाथ डाल ले, तो देखो ये तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात हो जाएगी। उसको क्या है कि हम डिवाइडेड डोज में छोटे छोटे लेवल पे उसका जो लेवल है वो बढ़ाते चले जाएंगे, बढ़ाते चले जाएंगे, बढ़ाते चले जाएंगे। धीरे धीरे क्या है कि एक चीज़ के लिए नॉर्मल करेंगे। और नॉर्मल कैसे करेंगे, जब तक एक छोटे लेवल का जो भी बातचीत है, जब उसका हम आमना सामना कराते हैं प्रेजेंट मोमेंट के अंदर लेके आके, वर्तमान समय के अंदर लेके आके, तो उसके बाद में क्या है कि उसका लेवल एक से तीन के बीच में अगर रहता है तो हम उस कंडीशन को क्या है कि नॉर्मल मानते हैं। अगर चार या चार से ज़्यादा अगर उसका लेवल है तो सबसे पहले तो उस विचार को इमेजिनेशन लेवल पे, यानी मतलब कल्पना के तौर पे हम उसको क्या करेंगे कि तीन से नीचे लेके आएंगे धीरे धीरे, मतलब वो सोचते रहेंगे। देखिए उसमें क्या है कि तीन तरह के तरीके हमारे जो है वो रहेंगे। सबसे पहले तो क्या है कि छोटे, वही है, छोटे जो भी कंडीशन है उसको सामने लेके आएंगे, फिर उसका लेवल धीरे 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 बढ़ाते रहेंगे। वो सबसे पहले क्या है कि काल्पनिक स्तर पे, दूसरा क्या है कि कुछ लोग इसके बाद में क्या है कि ऑडियो विजुअल डिवाइस, मतलब मोबाइल वगैरह में उन चीज़ों को देखना और ये सब चीज़ें जो है वो देख सकते हैं। तीसरा क्या है कि प्रैक्टिकल लाइफ में, मतलब कैसे करेंगे, फॉर एग्जांपल किसी को क्या है कि कुत्ते से डर लगता है, ठीक है, तो सबसे पहले तो क्या है कि व्यक्तिगत तौर पे अपने सिर्फ वैचारिक तौर पे वो क्या है कि ऐसा बोल रहा है कि कुत्ता मेरे सामने है, कुत्ता मुझे जो है काट रहा है, बिल्कुल नज़दीक आ रहा है, कुत्ते ने मुझे काट लिया है, ठीक है, मतलब धीरे धीरे हम उसके लेवल को बढ़ाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में कुत्ते ने मुझे काट लिया, उससे rabies हो गया है, कुत्ते ने मुझे काट लिया है, rabies हो गया है और मैं तड़फ तड़फ के मर रहा हूँ। यही तो सबसे बड़ा डर है ना ज़िंदगी में, मरने से बड़ा तो कोई डर ही नहीं है ना। मतलब भगवान सजा देगा, सजा क्या देगा, मार देगा, तड़फ तड़फ के मर जाएंगे, मेरे साथ कुछ बुरा हो जाएगा या मेरे फैमिली मेम्बर के साथ कुछ बुरा हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से क्या है, जैसे मैंने इस चीज़ को छुआ और मेरे हाथ जो है वो गंदे हो गए हैं, मैंने क्या है कि अपना जो झाड़ू है उसको हाथ लगाया और मेरे हाथ गंदे हो गए हैं। फिर उसका लेवल धीरे धीरे बढ़ाते गए, उसके बाद में क्या है कि पहुंचते पहुंचते क्या है कि टॉयलेट की शीट तक हम पहुंच गए। पहुंचने के बाद सिर्फ क्या है इमेजिनेशन लेवल। फिर उसके बाद में धीरे धीरे क्या है कि ऑडियो विजुअल जो डिवाइस होते हैं, मतलब मोबाइल वगैरह का प्रयोग करते हुए भी हम इस लेवल को थोड़ा और ऊपर कर सकते हैं। वहाँ पे एक बार फिर से हमारा जो घबराहट का स्तर है वो बढ़ेगा, मतलब हम कुत्ते के खाने वाली वीडियो देख लें, या फिर क्या है कि भगवान सजा दे रहा है इस तरह की वीडियो देख लें, लोग बहुत ज़्यादा गंदे हो चुके हैं और उनको क्या है कि कोई संक्रमण हो गया इस प्रकार की वीडियो, उससे घबराहट हो गई, लेकिन उस घबराहट को बिना सेफ्टी बिहेव किए हम नॉर्मल करेंगे। फिर क्या है कि प्रैक्टिकल लाइफ में, मतलब क्या है कि जैसे रेखा जी की अगर मैं बात करूं तो ये क्या है कि जैसे ये झाड़ू है तो उसको क्या है कि पहले बिल्कुल छोटे काल्पनिक तौर पे तो उन्होंने छू लिया, फिर क्या है कि इनको छोटे वाली उंगली से छुए, ठीक है, उसमें देखते हैं कि नॉर्मल है उनका। फिर उसके बाद में धीरे धीरे पूरा हाथ हल्का सा लगा दे, फिर अच्छे से हाथ को जो है वो ये जकड़ ले, है ना, ऐसे पूरा अच्छे से पकड़ ले। फिर उस चीज़ में भी वो नॉर्मल रहे तो उससे बड़े लेवल की जो चीज़ है, मान लो पोचा इनको ज़्यादा गंदा लगता है, इसके अलावा वॉश बेसिन जो है वो इनको ज़्यादा गंदा लगता है। दूसरा कि इन्होंने थोड़ा सा बताया कि जो बड़े जो बुज़ुर्ग होते हैं उनसे भी क्या है कि थोड़ा कई बार दिक्कत परेशानी हो जाती है इनको, मतलब तो उनको क्या है कि हाथ उनका पहले उंगली टच कराई, फिर धीरे धीरे मतलब धीरे धीरे करते करते उस चीज़ के लिए अगर नॉर्मल होना स्टार्ट हो जाता है बिना हाथ धोए, अगर ये ऐसा कर लेते हैं तो मतलब दिक्कत परेशानी जो है वो ख़त्म हो जाती है। और OCD में खास मैं आपको बात बता देता हूँ कि देखो साइकोथेरेपीज़ का और क्या है कि मेडिसिन से दवा लेने में ज़मीन आसमान का फ़र्क रहता है। देखो कुछ कंडीशन ऐसी भी रहती है जहाँ पे क्या है कि हमें दवा की भी ज़रूरत रहती है और हम खुद एडवाइस करते हैं कि आपको साइकोथेरेपीज़ के साथ साथ क्या है कि दवा भी लेनी आवश्यक है और आपको जो दवा है वो लेनी चाहिए। लेकिन दवा से एक बार क्या है कि जैसे ही दवा का सेवन हम बंद कर देते हैं, वापस से जो लक्षण है वो फिर से आने जो शुरू हो जाते हैं। और हमारे माइंड में ना एक पिक्चर भी बन जाती है कि जैसे ही मैं दवा छोड़ूंगा मेरे लक्षण दोबारा आ जाएंगे। बार बार अगर हम ऐसा सोचते हैं तो उसकी वजह से भी ये दिक्कत परेशानी जो आ जाती है। लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं कि बिना दवा के यूज़ आप कर रहे हैं तो भी ठीक है, ना कर रहे हैं तो क्या है कि उसको हम समझ के कर रहे हैं कि वास्तव में क्या है कि गंदगी है किसमें, क्या भगवान सच्चा सच्ची में सज़ा दे सकता है, क्या ऐसा है कि कोई भगवान है और वो किसी ने कुछ बुरा सोच भी लिया तो उसको सज़ा देगा। ठीक है, मैं आपको अपना एक केस बताता हूँ थोड़ा सा। उसमें क्या है कि बड़े ही अजीबोगरीब जो है विचार आ सकते हैं, खास करके रिलीजियस OCD की अगर मैं बात करूँ तो एक केस था, उस उसने क्या है कि उसकी उम्र थी लगभग लगभग 21 साल। तो उसने मुझे बताया कि तीन साल पहले उसने किसी लड़की को जो है वो किस किया था, किस किया था। तो वो क्या है कि उसको ऐसा लगा कि ये तो उससे क्या है कि बहुत बड़ा जो है वो पाप हो गया, बहुत बड़ा पाप हो गया, तो उस चीज़ के लिए भगवान उसको सज़ा देंगे, उसको भी सज़ा देंगे, उसके फैमिली मेम्बर को सज़ा देंगे। इस प्रकार के जो विचार है वो आते रहते थे और सारा दिन जो है वो भगवान से माफ़ी मांगता रहता था, सारा दिन भगवान से माफ़ी। मैंने फिर इसको एक बात बोली, मैं कह रहा एक बात बताओ कि बहुत से ऐसे लोग भी दुनिया में होंगे जो क्या है कि हो सकता है कि रेप वगैरह करते हैं, और जो भी तुमने केस वाला किया था वो क्या है कि उस लड़की की रजामंदी से किया था, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो बहुत ही ज़्यादा गलत हरकतें करते हैं और करते रहते हैं, यहाँ तक कि बच्चियों के साथ जो आज के समय में कुकर्म हो रहे हैं, और, और भी क्या है कि बहुत लड़कियों के साथ उन्होंने किया है, तो मतलब भगवान को तो उन, उनको तो क्या है कि पीट पीट के ही मार देगा। फिर उन, उसने मेरे को जवाब दिया कि सर देखो वो जो लोग हैं ना वो क्या है कि भगवान में विश्वास नहीं रखते। मैं क्या यार इसका मतलब भगवान पे पक्षपात करता है, जो लोग उस पर विश्वास करते हैं उसको तो वो सज़ा देते हैं, और जो लोग क्या है कि उस पर विश्वास नहीं करते उसको क्या है कि वो कुछ कहता ही नहीं उनको। तो मतलब भगवान ऐसा अगर होगा तो ऐसा तो नहीं होगा जी, वो सबको एक दृष्टि से देखने वाला होगा। और बाकी मैंने आपको बता दिया कंसेप्ट मेरे अकॉर्डिंग जो वो यही है कि हम क्या है कि हर एक चीज़ में अगर भगवान देखना स्टार्ट करें, यही स्वर्ग है यही नरक है, सब कुछ यही है, तो सारी दिक्कत परेशानी ख़त्म हो जाएगी। अगर हम हमने उस दिए हुए शरीर को, उस भगवान के दिए हुए शरीर को अगर हमने अच्छे से रख लिया ना, इस ज़िंदगी को अच्छे से जी लिया, तो उससे बेहतर उस भगवान के लिए कोई नहीं। ठीक है, तो अभी कंसेप्ट समझ में आ गया जी, समझ में आ गया क्या क्या करना है, ठीक है। तो अभी मैं चाहूँगा कि अभिजीत जो है वो आगे आ जाएंगे। यहाँ पे अपनी चेयर जो है वो यहाँ पे ले आइएगा। धार्मिक OCD है जी, ठीक है। तो इन पे क्या है कि Cognitive Drill tharepy का हम यूज़ जो है वो कैसे करेंगे उसके बारे में जैसे इंस्ट्रक्शन इनको अच्छे से समझा दिया गया कि इस प्रकार से अगर लेवल बढ़े तो आपने उसको एक नंबर देना है, और लेवल बढ़ेगा तो उस मतलब एंग्जाइटी का लेवल जो चिंता का स्तर बढ़ा है उसके लिए हम क्या है कि कैसे न कैसे इनका जो माइंड है, उनका जो दिमाग है वो किसी और जगह लगाने की कोशिश करेंगे, माइंड डाइवर्ट करने की कोशिश करेंगे, विचारों को क्या है कि और जगह लगाएंगे, ठीक है। इसके लिए बहुत सी प्रक्रियाएं जो है वो लोग जो है वो कर लेते हैं। उसके लिए क्या है कि एक तो मुट्ठी बंद करने वाली एक्टिविटी भी कर सकते हैं हम लोग, वो मैं चलो खैर आपको जो है वो करवा के दिखाऊंगा, ठीक है। और दूसरा क्या है कि तालियां भी बजा सकते हैं, या फिर क्या है कि कुछ ऐसी स्थिति में हम उनको लेके जा सकते हैं जहाँ पे थोड़ा सा अच्छा महसूस करें, या किसी ऐसे मुद्दे पे हम बातचीत करना शुरू कर दें जिस मुद्दे के बारे में तो ये बातचीत करना पसंद करते हैं, लेकिन क्या है कि इस समस्या से उस मुद्दे का कोई संबंध है नहीं, ठीक है जी। समझ में आ गया ना जी, ठीक है। तो कंटिन्यू करें आप जी।
हम्म हम्म
तो ये आप कॉपी मुझे दे देंगे, यहाँ पे छोड़ दीजिए। तो सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आप अपनी आंखें बंद करके कुछ लंबी गहरी सांसें ले लीजिए, क्योंकि इनकी जो डिटेल है वो मेरे पास है, इसीलिए मैं इन्हीं के ऊपर आपको जो डेमो दिखा रहा हूँ। समझ आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं और हम करवा के भी दिखाएंगे। जैसे आप दोनों को Rajender जी और वर्षा जी जो है वो करवा के दिखाएंगे, और मैं इनको जो है वो आपके सामने जो है वो करवा के दिखा रहा हूँ, ठीक है। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और क्रिकेट खेलते खेलते विपक्षी टीम के बारे में बुरा सोच रहा हूँ। बोलिए, बोलिए, बोलना है आपने ऐसा,
हम्म। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्ष टीम के लिए बुरा सोच रहा हूँ।
बोलते रहो, आंखें बंद करके बोल सकते हैं आप।
मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्ष टीम के लिए कुछ बुरा सोच रहा हूँ। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्ष टीम के लिए कुछ बुरा सोच रहा हूँ। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्ष टीम के लिए कुछ बुरा सोच रहा हूँ।
स्टॉप। हाँ जी, कुछ एंग्जाइटी हुई?
नहीं।
बिल्कुल। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ, विपक्षी टीम जो दूसरी जो टीम है उसके बारे में बुरा सोच रहा हूँ कि ये टीम बुरी तरह हार जाए।
मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्षी टीम बुरी तरह हार जाए ये मैं सोच रहा हूँ। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्षी टीम बुरी तरह हार जाए ये मैं सोच रहा हूँ। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्षी टीम बुरी तरह हार जाए ये मैं सोच रहा हूँ।
ठीक है, मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ, क्रिकेट खेलते समय मेरे दिमाग में ऐसे विचार आ रहे हैं कि जो विपक्षी टीम के जो खिलाड़ी हैं उसके ऊपर क्या है कि अपने पैर रखते हुए मैं चल चलता रहूँ।
मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्षी टीम के खिलाड़ी के ऊपर पैर रखते हुए चल रहा हूँ। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और मैं विपक्षी टीम के खिलाड़ी के ऊपर पैर रख के चल रहा हूँ। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्षी टीम के खिलाड़ियों के ऊपर पैर रख के चल रहा हूँ। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और विपक्षी टीम के खिलाड़ियों के ऊपर पैर रख के चल रहा हूँ। थोड़ा
कितना?
एक नंबर।
एक नंबर, मतलब हल्का सा जो है वो इसका फ़र्क पड़ा है, क्योंकि उन्होंने मुझे कल बताया था कि जैसे अगर ऐसा भी कोई अगर विचार आ जाता है तो उनसे भी क्या है कि घृणा होनी जो स्टार्ट हो जाती है कि ऐसा गलत मैं कैसे सोच सकता हूँ कि देखो सभी समान भाव से खेल रहे हैं, ठीक है, लेकिन कोई बड़ी बात नहीं, ये विचार ही है, है ना।
हम्म हम्म।
ठीक है, तो मेरा जो पैर है वो किसी के लग गया और इस चीज़ के लिए भगवान मुझसे नाराज़ हो गए हैं।
मेरा जो पैर है वो किसी को लग गया और उसके ऊपर से भगवान मेरे पे नाराज़ हो गए। मेरा जो पैर है वो किसी को लग गया और भगवान इसके ऊपर से मेरे पे नाराज़ हो गए हैं। मेरा जो पैर है वो किसी को लग गया है और भगवान इसके ऊपर से मेरे पे नाराज़ हो रहे हैं। मेरा जो पैर है किसी को लग गया है और भगवान इसके ऊपर से मेरे को नाराज़ हो रहे हैं। थोड़ा
कितना?
भगवान का है थोड़ा दो नंबर दूंगा।
तो मतलब कोई ज़्यादा दिक्कत परेशानी नहीं हो रही, ठीक है, हाँ नॉर्मल है।
नहीं नहीं, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं।
देखो एक से तीन के बीच में है तो मतलब हम नॉर्मल मानेंगे, कोई बड़ी बात नहीं। भी यहाँ तक इनको जो है वो कोई दिक्कत वैचारिक तौर पे नहीं है। अगर ऐसा वास्तविकता में ऐसा हो कि ये मेरे पैर के ऊपर अपना हाथ रख दे, हो सकता है कि इनका एंग्जाइटी का लेवल बढ़े, लेकिन कल्पना में जब ये सोच रहे हैं तो उसमें अभी तक इनका जो लेवल है वो नहीं है, मतलब हम थोड़ा सा बढ़ सकते हैं अभी, है ना।
नहीं, अभी नॉर्मल। हम्म हम्म बिल्कुल।
ठीक है, तो <clears throat> मैं क्या है कि दूसरे लोगों को क्या है कि पैर से ठोकरें मार रहा हूँ और उनको बुरा भला कह रहा हूँ, जिससे भगवान नाराज़ हो गए हैं।
मैं दूसरे लोगों को पैर से ठोकर मार रहा हूँ और उसके वजह से भगवान नाराज़ हो रहे हैं। मैं दूसरे लोगों को ठोकर मार रहा हूँ, गाली दे रहा हूँ और उसकी वजह से भगवान नाराज़ हो रहे हैं। मैं जो है कि दूसरे लोगों को ठोकर मार रहा हूँ, गालियाँ दे रहा हूँ, उसकी वजह से भगवान मेरे पे नाराज़ हो गए। मैं जो है दूसरे लोगों को ठोकर मार रहा हूँ और इसकी वजह से भगवान मेरे से नाराज़ हो गए। ये नॉर्मल।
नॉर्मल।
नॉर्मल, ठीक है। मैं अपने हाथों से भगवान की मूर्ति को छू रहा हूँ, जिससे क्या है कि भगवान नाराज़ हो गए हैं। मैं अपने हाथों से,
हम्म हम्म हम्म। मैं अपने हाथों से भगवान की मूर्ति को छू रहा हूँ और भगवान मेरे से नाराज़ हो रहे हैं। मैं अपने हाथों से भगवान की मूर्ति को छू रहा हूँ और भगवान मेरे से नाराज़ हो रहे हैं। मैं अपने हाथों से भगवान की मूर्ति को छू रहा हूँ और भगवान मेरे से नाराज़ हो रहे हैं। नहीं, कुछ भी नहीं।
ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
भगवान जी को तो हम लेकिन पैरों में छूते हैं ना।
हाँ मतलब वो कुछ लगा ही नहीं मुझे।
बस वो तो भगवान को खुश करने के लिए छूते हैं वैसे।
हाँ तो मुझे कुछ
हाँ तो अभी उसका लेवल देखो, एकदम से ऐसा तो मैं कर नहीं सकता, धीरे धीरे बढ़ाना है। आपने देखा?
नहीं मैं खुद कल्पना कर रहा हूँ ना, अपने ऊपर भी कर रहा हूँ मैं इसलिए।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। नहीं, उसमें क्या है कि एकदम से लेवल जो है वो हाई डोज जो है वो हम किसी की कंडीशन में नहीं दे सकते, ठीक है। बिल्कुल धीरे धीरे चलेंगे तो इनको भी क्या है कि कोई दिक्कत परेशानी जो है वो नहीं होगी, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म।
थोड़ा शब्दों का हम थोड़ा सा ध्यान रखेंगे इस चीज़ में, ठीक। तो देखिए, मैं देखो भगवान की मूर्तियां हैं, सभी जगह हैं, रखी हुई हैं। कई बार हाथ जैसे हम क्या है कि ऐसे छू रहे हैं तो पैर पर भी लग जाता है, हो जाता है सब। तो क्या है कि मेरा जो है भगवान की मूर्ति के ऊपर पैर भी लग रहा है
मेरा भगवान की मूर्ति के ऊपर पैर लग रहा है तो भगवान नाराज़ हो जाएंगे। मेरा भगवान की मूर्ति के ऊपर पैर लग रहा है तो भगवान नाराज़ हो चुके हैं।
और भगवान नाराज़ हो चुके हैं,
मेरा भगवान के मूर्ति के ऊपर पैर लग रहा है और भगवान नाराज़ हो चुके हैं। मेरा भगवान की मूर्ति के ऊपर पैर लग रहा है और भगवान नाराज़ हो चुके हैं। नो, अभी नहीं, अभी नहीं।
कोई एंग्जाइटी नहीं।
पहले बहुत होती थी, अभी नहीं, अभी नहीं है।
हम्म मतलब पहले पहले क्या बोला आपने अभी?
नहीं, अभी नहीं हुआ। पहले ज़्यादा होती थी, अगर मैंने ऐसा किसी को बोलते हुए भी सुना या मेरे कान पे भी शब्द गए तो मैं
अच्छा अच्छा अच्छा, चलो। क्योंकि अभी कंडीशन का इनको जो है वो दो दिन हम लोगों ने इसी बात पे चर्चा कर रहे थे कि दिक्कत परेशानी की जड़ जो है वो भगवान की मूर्ति के अंदर नहीं है, दिक्कत परेशानी की जो जड़ है वो विचारों में है, दिमाग में है ना। तो सच्चाई तो ऐसी है कि कोई सजा नहीं होती, कोई भगवान नहीं होता, कुछ भी ऐसा होता नहीं है जी, ठीक है। हम्म, हम्म, लेकिन अभी हम जो है वो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। मेरा जो पैर है वो भगवान की मूर्ति को लग गया था, जिसके कारण भगवान नाराज़ हो गए हैं और वो मुझे सजा दे रहे हैं।
मेरा जो पैर है वो भगवान की मूर्ति को लग गया था, जिसके कारण भगवान नाराज़ हो गए थे और वो मुझे सज़ा दे रहे हैं। मेरा जो पैर है वो भगवान की मूर्ति को लग गया था।
जब तक मैं आपको बोलूँगा नहीं आप स्टॉप नहीं होंगे, ठीक है, लगातार बोलते रहे।
जब तक मैं आ, मेरा पैर भगवान की मूर्ति को छू गया, भगवान नाराज़ हो भगवान नाराज़ हो गए और वो मुझे सज़ा दे रहे हैं।
मेरा पैर भगवान की मूर्ति को छू गया, भगवान नाराज़ हो गए और भगवान मुझे सजा दे रहे हैं।
मेरा पैर जो है भगवान की मूर्ति को लग गया, उस कारण वो नाराज़ हो गए और मुझे सज़ा दे रहे हैं। मेरा पैर जो है वो भगवान की मूर्ति को लग गया और वो नाराज़ हो रहे हैं और मुझे सज़ा दे रहे हैं।
ये सर ना अकेले में कराया तो बहुत बेहतर हो। अकेले में पूरा
मेरा पैर जो है वो भगवान की मूर्ति को लग गया, वो नाराज़ हो रहे हैं और मुझे सज़ा दे रहे हैं। मेरा पैर जो है भगवान की मूर्ति को लग गया और वो नाराज़ हो गए और मुझे सज़ा दे रहे हैं।
स्टॉप। अभी
नहीं।
कोई एंग्जाइटी नहीं है, मतलब भगवान सज़ा दे रहा है तो भी कोई एंग्जाइटी नहीं है, ठीक है, ठीक है।
नहीं।
मेरा जो पैर है वो भगवान की मूर्ति को लग गया, भगवान नाराज़ हो गए हैं और भगवान मेरे बच्चों को और मेरे घर वालों को सज़ा दे रहे हैं,
मेरे गलती के कारण भगवान आ, मेरे बच्चों को और मेरे परिवार वालों को सज़ा दे रहे हैं। मेरे भगवान के मूर्ति को पैर लग गया, वो गलती के कारण भगवान नाराज़ हो गए और मेरे घर वाले और मेरे बच्चों पे सज़ा दे रहे हैं। मेरा जो पैर है वो भगवान को लग गया, उससे वो नाराज़ होके वो, वो मेरे घर वालों को और मेरे बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं, सज़ा दे रहे हैं।
सज़ा दे रहे हैं।
मेरा पैर जो है वो भगवान की मूर्ति को लग गया, उस कारण वो नाराज़ होके मेरे परिवार को और मेरे बच्चों को सज़ा दे रहे हैं।
स्टॉप। हाँ जी,
थोड़ा हल्का नहीं, नॉर्मली।
थोड़ा मतलब
हाँ, तीन से अंदर, हाँ, तीन से नहीं।
नॉर्मल है, मतलब तीन से नीचे है। हम्म, ठीक है, ठीक है। मैं जानबूझ के भगवान की मूर्ति को पैर लगा दिया जिससे भगवान नाराज़ हो गए और वो क्या है कि मुझे और मेरे परिवार के लोगों को सज़ा दे रहे हैं। मैंने जानबूझ के, देखो पहले तो गलती से लग गया था, लेकिन अभी मैं जानबूझ के क्या है कि मैंने भगवान की मूर्ति को पैर लगा दिया। देखो जानबूझ के करेंगे तो सज़ा भी मिलेगी भाई, है ना।
हम्म,
हो सकता है कि नरक में भी भेज दे, कुछ बुरा हो उसके लिए थोड़ा।
हम्म, हम्म। मैंने जानबूझ के भगवान की मूर्ति को पैर थोड़ी बढ़ गई, एंजाइटी बढ़ गई थोड़ी।
हम्म? <laughs> कोई बड़ी बात, ठीक है, नॉर्मल, एक बार बोलेंगे नहीं अभी। हम्म? मतलब अभी जो लेवल है वो पाँच से छः के बीच में कम से कम है, है ना, यहाँ चार से ऊपर है, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ, चार तो है।
तो यहाँ पे जैसे ही लगे तो एक बार के लिए स्टॉप करेंगे और किसी और मुद्दे पे जो है हम लोग बात करेंगे। और उसका क्या है कि अभी आप सभी के लिए एक मैं बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज बताता हूँ, इसको जी पी एम आर बोलते हैं, गाइडेड मसल्स रिलैक्सेशन टेक्निक बोलते हैं, कि किस प्रकार से हम अपने जो भी बॉडी है उसको रिलैक्स कर सकते हैं, ठीक है। अभी बिना माफ़ी मांगे, माफ़ी नहीं मांगनी अभी, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो आप क्या करेंगे, अपना हाथ जो है वो ऐसे लीजिए, लेफ्ट हैंड, एक हाथ, एक ये वाला ना जो खब्बा हाथ है जिसको अपन बोलते हैं लेफ्ट, इसको आप ऐसे लीजिए, उसको बिल्कुल धीरे धीरे ऐसे मुट्ठी बंद करो इसके, बिल्कुल धीरे धीरे, जैसे मैं कर रहा हूँ देखो, दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक।
रिलैक्स हो रहा है, बिल्कुल ढीला छोड़ दो, यहाँ पे रख लीजिए हाथ को, ठीक है। अभी क्या है कि दो बार और इस हाथ से करो, तीन बार उस हाथ से करो, बोलते हुए करो। मतलब जैसे मैं औरों को करवा रहा हूँ वैसे आप अपने आप को भी कर रहे हैं, बाकी लोग भी आपके साथ कर रहे हैं।
वही एक से
हाँ, पहले जिस हाथ से किया है उसी हाथ से दो बार और करेंगे हम लोग, ठीक है। हाँ, बोलोगे आप, अपनी मुट्ठी बंद कर रहा हूँ मैं, बोलते हुए।
मैं अपनी मुट्ठी बंद कर रहा हूँ।
धीरे धीरे
धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे धीरे और धीरे और धीरे। अभी मेरी मुट्ठी बंद हो चुकी है। दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक, ओपन।
हाँ, उसके बाद में क्या है कि हाथ को ऐसे बिल्कुल ढीला, इस हाथ में महसूस करना है कि हाथ जो है वो आपका रिलैक्स हुआ है पहले से, ठीक है, शांत हुआ है, शांत हुआ है ना, महसूस कर रहे हो, फिर से फिर कंटिन्यू करो।
हाँ हाँ। मैं मेरी मुट्ठी बंद कर रहा हूँ। धीरे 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 धीरे, स्लोली। मुट्ठी बंद हो चुकी है। दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक।
इस हाथ से तीन बार कराएंगे।
मैं जो है अपनी मुट्ठी बंद कर रहा हूँ। धीरे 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 धीरे, स्लोली। मुट्ठी बंद हो चुकी है। दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक।
सर कस के बंद करना है,
कस के बंद करना है और बिल्कुल ढीला छोड़ना है, ठीक है।
एकदम ढीला।
मैं जो है अपनी मुट्ठी बंद कर रहा हूँ। धीरे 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 धीरे, कस के मुट्ठी बंद हो चुकी है। दस।
खुद की गलतियों से चलना सीख, मोहब्बत से सबकी झोलियां भरना सीख। खुद की गलतियों से चलना सीख, मोहब्बत से सबकी झोलियां भरना सीख। क्या रखा है पत्थरों की इस बेअसर इबादत में, असर चाहता है तो खुद की इबादत करना सीख। कैसे करें खुद की इबादत, कैसे हम लोग खुश रहे, कैसे जीवन में खुशहाली आए, आ नहीं रही खुशियां, जीवन बिल्कुल नरक बन चुका है, मानसिक समस्याओं ने घेर लिया है, हम लोग मानसिक रोगी बन चुके हैं। OCD Phobia, Depression, चिंता, तनाव, अनिद्रा, विचारों से परेशानी, किसी के बारे में नकारात्मक बुरे विचार आना, जैसे सेक्सुअल थॉट्स, मरने मारने के विचार और भगवान के प्रति बुरे विचार, मन उदास रहना, आत्महत्या के विचार, बार बार हाथ धोना, चेकिंग करते रहना, बीमारी से डरते रहना आदि रोगों ने जीवन को दुभर बना दिया है। अगर आप चाहते हैं कि मानसिक रोगों का इलाज बिना दवाई के पांच से सात दिन में बहुत ही आनंद के साथ ये रोग चला जाए तो आप आ सकते हैं Psycho Guru टीम के पास। और यह इलाज साइकोथेरेपी के साथ yoga, meditation, play therapy, dance therapy, laughter therapy, mind power और वह अन्य और भी थेरेपी द्वारा होता है। इसके साथ पर्सनल काउंसलिंग Rajender Jodhpuria के साथ पूरी Psycho Guru टीम द्वारा दी जाती है। इम्तिहान समझकर सारे गम सहा करो, इम्तिहान समझकर सारे गम सहा करो, शख्सियत महक उठेगी बस खुश रहा करो। खुशी के लिए आइए, Psycho Guru टीम आपका वेलकम करती है, स्वागत करती है। अपने आप को मानसिक रूप से स्वस्थ बनाइए। धन्यवाद।